अगर आपके पास भी state bank of india की तरफ से नया atm card आया हुआ है और आप उसका पिन नंबर जनरेट करना चाहते हैं, यानी कि नया पिन नंबर बनाना चाहते हैं, तो आप बहुत ही आसानी के साथ यह काम कर सकते हैं।
इसके लिए आपको sbi के ATM मशीन पर जाने की ज़रूरत नहीं है। आप अपने मोबाइल फ़ोन से ही नेट बैंकिंग की मदद से यह काम आसानी से कर सकते हैं। तो दोस्तों, आप मेरी वीडियो को कंप्लीट वॉच करें, मैं आपको अच्छी और सही जानकारी दूंगा। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आपको गूगल सर्च में टाइप करना है sbi Net Banking और सर्च कर लेना है। सर्च करने के बाद सबसे ऊपर आपको वेबसाइट आएगी sbi online की, तो आपको उस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने sbi online का इंटरफेस आ जाएगा। पर्सनल बैंकिंग के लिए आपको कंटिन्यू टू लॉगिन ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ आप देखेंगे कि आपको यूज़र नेम और पासवर्ड एंटर करना है sbi Net Banking का। अगर आपने यूज़र नेम और पासवर्ड नहीं बनाया है तो दोस्तों इस पर मैंने वीडियो बना रखा है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और आप आई बटन पर क्लिक करके भी देख सकते हैं। तो दोस्तों, अब मैं सबसे पहले आपको अपना यूज़र नेम और पासवर्ड एंटर कर देता हूं और अपनी जो SBI Net Banking है इसे ओपन कर लेता हूं। तो दोस्तों, मैंने अपनी इंटरनेट बैंकिंग को ओपन कर रखा है और इसके बाद आपको क्या करना है, जो सबसे ऊपर ये ऑप्शन आ रहा है ई सर्विसेज और ATM card सर्विसेज, इस पर क्लिक कर देना है। अब आप देखेंगे कि आपके सामने यहाँ कई सारे ऑप्शंस आ रहे हैं, block ATM card, ATM card, ये देखिए कई सारे ऑप्शंस आ रहे हैं आपके सामने, atm pin generation. इससे पहले आपको जो न्यू atm card है इसको आपको एक्टिवेट करना होगा, तो इस ऑप्शन पे हम क्लिक कर देते हैं। इसके बाद आपके सामने ये ऑप्शंस ओपन हो जाएंगे। यहाँ आप देखेंगे कि आपके अकाउंट का नाम और ब्रांच, अकाउंट टाइप सभी ओपन हो जाएंगे। नीचे आप देख रहे हैं सिलेक्ट account number, तो हमने सिलेक्ट कर रखा है। यहाँ आपके पास जो ATM आया है उसका आप नंबर, जो 16 अंकों का नंबर है, उसको आपको यहाँ पर टाइप कर देना है। उसके बाद नीचे जो है री एंटर atm card number, यही नंबर आपको दोबारा टाइप करना है। तो मैं एक कंप्लीट जो ATM की डिटेल्स है, जो नंबर है, मैं यहाँ टाइप कर देता हूँ। इसके बाद दोस्तों आपको ऑप्शन आ रहा है नीचे एक्टिवेट, इस ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है, तभी ये आपका जो atm card है वो एक्टिवेट हो जाएगा। तो ये मैंने एक्टिवेट पे क्लिक कर दिया है। इसके बाद आपको नीचे Confirm ऑप्शन आ रहा है, तो आपको Confirm करना है और ओटीपी से आपको वेरीफाई करना है। तो जो नीचे ऑप्शन आ रहा है Confirm, इस पर हम क्लिक कर देते हैं। अब एक ओटीपी आपके registered mobile number पर जा चुका है, उस ओटीपी को यहाँ पर एंटर करना है। ओटीपी एंटर करने के बाद आपको Confirm ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप Confirm करेंगे तो आप देखेंगे कि ATM card has been activated successfully.
तो अब आपको रिटर्न टू ATM सर्विसेज पे आपको रिटर्न होना है। इसके बाद ATM card सर्विसेज ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आप देखेंगे कि आपके सामने ऑप्शन आ जाएंगे atm pin generation. अब आपको atm pin generate करना है तो इस ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप देखेंगे कि आपको यहाँ मोड सेलेक्ट करना है, प्रोफाइल पासवर्ड से या ओटीपी से। तो हम ओटीपी चयन करते हैं। ओटीपी चयन करने के बाद अब आपके वन टाइम पासवर्ड आपके जो रजिस्टर्ड mobile number है उस पर जा चुका है। तो आपको पहले वेरीफाई करना है। तो आपके जो ओटीपी आया है उसे यहाँ पर हमको एंटर कर देना है। एंटर करने के बाद आपको सबमिट ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको नीचे ऑप्शन आ रहा है कंटिन्यू, इस ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद आप देखेंगे कि आपके अकाउंट में दो ATM शो हो रहे हैं, जिसका आपको बनाना है उस पर टिक करना है। इसके बाद आपको सबमिट ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही अब आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ आपको ध्यान रखना है कि अब आपको अपना पिन जनरेट करना है। तो जो आपको दो अंक हैं वो आप अपना चूज कर सकते हैं कुछ भी। तो मैं यहाँ ने मैंने यहाँ पर वन और नाइन चूज कर लिया है और बाकी दो अंक आपके जो mobile number है उस पर एसएमएस के थ्रू भेजा जाएगा। तो ये देखिए नीचे मैसेज भी आ रहा है। अब आपको क्या करना है, सबमिट ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही अब आप देख रहे हैं कि एंटर फोर डिजिट, अब आपको चार अंक एंटर करने हैं। तो चार अंक कैसे होंगे, दो अंक जो मैंने एंटर किए थे वन और नाइन, ये देखिए यहाँ पर वन और नाइन एंटर कर दूंगा। इसके बाद दो अंक आपके जो रजिस्टर्ड mobile number है उस पर आपको दो अंक आपके भेजे गए हैं। तो दोनों ही एंटर करने के बाद अब आपको सबमिट ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब आपके सामने एक मैसेज डिस्प्ले होगा, new ATM pin number has been updated successfully, मतलब आपका जो पिन है ATM का वो बन चुका है। तो दोस्तों अब आप आसानी से अपने ATM से पैसे निकाल सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप आसानी से online ATM का पिन online जनरेट कर सकते हैं, जो कि बहुत ही आसान है। दोस्तों अगर आप और भी वीडियोस देखना चाहते हैं तो मेरे इस चैनल Kamal Guruji को सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लें, ताकि आपको मेरे वीडियो सबसे पहले देखने को मिले। और आप मुझे इंस्टाग्राम, फेसबुक, ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। इनका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में।